हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉमेट NEOWISE के बारे में। दोस्तों, मैं इस कॉमेट के बारे में पहले से ही एक वीडियो बना चुका हूं। मैंने उस वीडियो में काफ़ी इन्फॉर्मेशन दी है। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हो। इस वीडियो में मैं आपसे कुछ और बातें इस कॉमेट के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आपसे तीन बातें डिस्कस करने वाला हूं इस कॉमेट के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस कॉमेट का नाम क्या है। इस कॉमेट को NEOWISE कॉमेट कहते हैं। इसका एक और नाम भी है जो है C slash twenty twenty F three. आपको मैं बता दूं कि जय जो NEOWISE कॉमेट है यह 3 जुलाई 2020 को सूर्य के पास पहुंचा था और अब यह हमारी पृथ्वी की ओर आ रहा है। यह NEOWISE कॉमेट 23 जुलाई 2020 को पृथ्वी के पास से होकर गुजरेगा। तो सबसे पहली बात डिस्कस करते हैं जो है डिस्कवर्ड बाय NEOWISE स्पेस। दोस्तों, इसका मतलब है कि यह जो NEOWISE कॉमेट है इसको एक NEOWISE स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा खोजा गया था। इस टेलीस्कोप की सहायता से 15 और कॉमेट्स को खोजा गया है और वैज्ञानिकों का कहना है कि इस टेलीस्कोप की सहायता से और भी कॉमेट्स और एस्टेरॉयड फ्यूचर में खोजे जाएंगे। दूसरी बात मैं आपसे डिस्कस करने भी जा रहा हूं जो है how to see comet NEOWISE in India, यानी यह जो NEOWISE कॉमेट है इसको इंडिया में किस प्रकार से देख सकते हैं। दोस्तों, खुशी की बात यह है कि इस NEOWISE कॉमेट को इंडिया में भी देखा जाएगा। आपको मैं बता दूं कि यह NEOWISE कॉमेट 13 जुलाई 2020 के बाद आसमान में दिखना शुरू हो जाएगा। और आपको एक और बात बता दें कि अगर आप इस NEOWISE कॉमेट को देखना चाहते हो तब आप सूर्य के ढलने के बाद नॉर्थ वेस्ट की तरफ आप आसमान में जब देखोगे तब आपको इस कॉमेट के दर्शन होंगे।
जिस डायरेक्शन में सूर्य ढलता है उस डायरेक्शन के थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट की तरफ अगर आप देखोगे तो इस कोमेट को आप देख सकोगे। तो दोस्तों, तीसरी बात अभी मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं जो है NEOWISE comet has two tails. इसका मतलब दोस्तों यह है कि जो कोमेट्स होते हैं वह डस्ट और बर्फ के साथ बने होते हैं। यह जो NEOWISE कोमेट है इसकी दो टेल्स हैं, एक टेल बनी है डस्ट के साथ और दूसरी टेल बनी है गैस के साथ। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको NEOWISE कोमेट के बारे में बताया है। मैंने एक और वीडियो बनाई है जिसमें मैंने कुछ और इन्फॉर्मेशन दी है इस NEOWISE कोमेट के बारे में। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।